नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि बहुत सारी मिथ्या हम लोग के समय फैली है कि पित्त दोष लग गया आपकी कुंडली में, आपका काम नहीं बन रहा है। दोस्तों, मैं आपके हर टॉपिक को बहुत अच्छी तरीके से क्लियर कर दूंगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी कुंडली में कहीं ना कहीं पितृ दोष है, जिसके कारण आप लोगों को तरक्की नहीं मिलती है, सही समय पर आपको प्रॉब्लम आती है लाइफ में। तो दोस्तों, हम सबसे पहले आपको ये बताना चाहते हैं कि दोस्तों, इस टॉपिक पे आने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि मेरे चैनल के नीचे एक रेड बटन होगी हेल्पफुल चैनल, उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बगल में एक रिंग बेल होगी, उसको भी आप क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो अपलोड होते हुए आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, अब हम लोग ये दोस्तों सबसे पहले ये करते हैं। और हाँ दोस्तों, प्लीज़ अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो प्लीज़ मेरे मेल आईडी पे मेल कर दीजिए। मेरी मेल आईडी है Nitin five four nine at the rate Gmail dot com. दोस्तों, आज हैप्पी होली है, तो हैप्पी होली आप सभी को दोस्तों मुबारक हो। तो अब दोस्तों हम लोग अपने टॉपिक पे बढ़ते हैं कि पित्त दोष कैसे लगता है। देखिए, हम पित्त दोष लोग, आप लोग बहुत लोग नाम में डराते हैं कि पित्त दोष लग जाता है, पित्त दोष लग जाता है, पित्त दोष है और आपको काम नहीं बनना, आपको ये पूजा करानी पड़ेगी और आपके चार पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये पूजा के नाम पे ठग लिए जाते हैं। दोस्तों देखिए, अब ये इंसान का जन्म लिया है, आपकी कुंडली बन रही है, आपके में ये तो ग्रह ना कहीं ना कहीं बैठेंगे ही। फिर दोस्त होता है कुछ नहीं होता है, लेकिन जब जब तो सबके ग्रह अच्छे नहीं हो सकते हैं। तो अब हम लोग का पित्त दोष कैसे लगता है ये हम लोग सबसे पहले फाइंड करेंगे, फाइंड आउट कि पित्त दोष कैसे लगता है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि पित्त दोष के ग्रह कौन-कौन से हैं। सबसे पहले देख लेते हैं शनि, राहु, केतु एंड बुध। दोस्तों ये जो प्लेनेट होते हैं, इनकी अगर पोजीशन कुंडली में जिस जगह बैठेगी तो ये पित्त दोष के कारण डिनोट करते हैं। पित्त दोष की लगने की स्थिति क्या है? जैसे कि मैंने बताया कि सूर्य के साथ अगर राहु, केतु या शनि बैठ जाए, ठीक है, तो पित्त दोष लग जाएगा। दूसरा है गुरु के साथ राहु, केतु, शनि या बुध बैठ जाए तो भी आपको पित्त दोष लगेगा। अगर गुरु इन सब की राहु, केतु, शनि या बुध की राशि में भी बैठ जाए तो पितृ दोष लग जाएगा। अगर आपका, जी हाँ दोस्तों, टेंथ हाउस के लॉर्ड का के साथ अगर शनि, राहु, केतु और बुध भी बैठ जाए यानी कि दोस्तों, तो भी पितृदोष लगता है। तो ये सारी कुछ ऐसी कंडीशनें हैं कि जिससे आपको वो होगा कि आपकी कुंडली में पितृदोष है कि नहीं। तो ये हम सब उससे हम पता कर सकते हैं कि हमारे दो हमारे कुंडली में पितृदोष हैं। अब हम जैसे बताते हैं कि जैसे ये पहला घर है, पहले घर में अगर यहाँ पे चाहे शनि उच्च ही का क्यों ना हो, शनि, राहु, केतु बैठ जाए तो आपको कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में स्ट्रगल आता है और आपको क्या आपका क्या कहते हैं काम बनते बनते बिगड़ जाता है, यानी कि ये पितृ दोष का कहीं ना कहीं कारण है। और दूसरा आता है, ये भी बुध का घर होता है, बृहस्पति का खुद का अपना घर होता है। अगर इसमें शनि, राहु, केतु बैठ जाए, इवन बुध भी बैठ जाए, बुध भी बैठे तो भी पितृदोष होता है। ये पांचवा घर आता है, इसमें भी अगर शनि, राहु, केतु बैठ जाए तो भी पितृदोष होता है। अगर यहाँ पे और ये नाइन्थ घर में शनि, राहु, केतु, बुध भी बैठ जाए, इवन यहाँ बुध की राशि तो भी पितृदोष लगता है। टेंथ हाउस के भी मालिक के साथ शनि, राहु, केतु, बुध बैठ जाए तो भी दिक्कत हो जाएगी। ट्वेल्थ हाउस में शनि, राहु, केतु या बुध बैठ जाए तो भी पितृदोष लगता है। तो ये सारी कंडीशन ऐसी हो जाएँगी कि जिससे आपका पितृदोष लग जाएगा। देखिए दोस्तों, पितृदोष आपके पितृदोष के, के कारण, भाई पितृदोष किस किस किन ग्रहों के लगता है? पितृदोष के लगने वाले तीन ग्रह होते हैं। पहला होता है पितृ, हम लोग को डिनोट करता है सूर्य होता है, दूसरा होता है बृहस्पति और तीसरा होता है टेंथ हाउस का लॉर्ड। तो इन तीन ग्रहों के साथ अगर शनि, राहु, केतु या बुध बैठ जाए, इवन ये ये जो अच्छे ग्रह हैं इनके साथ इनकी राशि में अगर इनकी शत्रुओं की इसकी राशि में बैठ जाएँ तो पितृदोष लगता है, जिसके कारण आपके जीवन में सफलताएँ रुक जाती हैं और असफलताओं का दौर चला जाता है, चाहे ये किसी भी घर में बैठे हैं। तो हर घर में ये अगर ये बैठते हैं तो कहीं ना कहीं इनमें बेसिकली ये अगर पितृदोष आपकी कुंडली में एक, दो, पाँच, नौ और बारह हाउस में बैठ जाए, इवन टेंथ हाउस के लॉर्ड के साथ भी बैठ जाए, तो ये आपको पितृदोष बनाता है। पितृदोष में लगने की सबसे बड़ी क्या होती है कि आपकी शादी नहीं होगी, आपको सही समय पर आपका सेटलमेंट, आपके पास टैलेंट होने के बावजूद भी आपको सक्सेस नहीं मिलेगी, आपके हर काम में रुकावट आएगी कहीं ना कहीं। और कभी कभी तो पितृदोष इतना जाता है कि कभी कभी इंसान की मृत्यु भी हो जाती है, तो वो उसको समझ नहीं पाता है कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। तो दोस्तों ये था पितृदोष, क्या पितृदोष की क्या कंडीशन होती है हमारी कुंडली में। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, हेल्पफुल चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। और कोई भी क्वेरी हो तो कुछ भी क्वेश्चन पूछना हो तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप मेरी इस मेल आईडी में मेल कर दिए Nitin five four nine at the rate Gmail dot com. दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। हैप्पी होली।